नमस्कार दोस्तों, मैं रीना आपके अपने channel Reena kitchen recipe and blogs में स्वागत करती हूं। तो आज है मोक्षदा एकादशी 14 दिसंबर 2021 मंगलवार के दिन। तो आज हम इस वीडियो में आपको जानकारी देंगे कि एकादशी के व्रत में sendha namak खाना चाहिए या फिर नहीं खाना चाहिए और क्यों नहीं खाना चाहिए sendha namak, इसके बारे में आपको पूरी जानकारी दी जाएगी। तो प्लीज़ वीडियो में लास्ट तक बने रहिए। तो ज़्यादा बोर ना करते हुए वीडियो को मैं करती हूँ यहाँ पर शुरू। <clears throat> तो आज मोक्षदा एकादशी है जो कि दिसंबर महीने की सबसे आखिरी एकादशी है 2021 साल की। तो एकादशी व्रत काफ़ी लोग करते हैं, तो उनको दशमी तिथि से ही एकादशी के नियमों का पालन करना चाहिए। अब नेचुरली बात है, जो लोग व्रत करते हैं तो व्रत में कुछ ना कुछ तो खाते ही हैं, क्योंकि जो नियम होते हैं वो एकादशी तिथि से शुरू हो, होने के बाद में द्वादशी तिथि के पारण तक ये व्रत रखा जाता है। तो हमें एकादशी के व्रत में नमक का प्रयोग, sendha namak का प्रयोग करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए। तो सबसे पहली बात तो मैं आपको बता देती हूँ कि जो हमारे शास्त्र बात कहते हैं कि व्रत करना है तो कुछ भी नहीं खाना है। जो लोग व्रत करते हैं, जो हमारे साधु संत व्रत करते हैं, वो व्रत करते हैं कुछ भी नहीं खाते, यहाँ तक कर पानी भी नहीं खाते हैं। तो आज की जो जनरेशन है, पानी तो चाहिए ही चाहिए हर आदमी को, बगैर पानी तो कोई रह नहीं सकता। तो मैं पानी के अलावा नमक की बात करती हूँ। अगर आप इसके अंदर जो भी व्रत करते हैं, हमारे शास्त्र मानते हैं कि हमेशा भोजन किया जाता है, वो व्रत में मीठा भोजन किया जाता है, व्रत का मीठा भोजन किया जाता है, न कि नमक उसमें प्रयोग किया जाता है। नमक कोई सा भी नमक हो, हमारे यहाँ पे तीन तरह के नमक होते हैं, क्योंकि जो समुद्री नमक, sendha namak और काला नमक बोलते हैं जिसको, और फूड सॉल्ट बोलते हैं उसको, और रॉक सॉल्ट बोलते हैं, और ब्लैक सॉल्ट। तीनों सॉल्ट के बारे में सभी को पता होता है, लेकिन हमें उनका यूज किस तरह से करना चाहिए वह इसके बारे में आपको किसी और वीडियो में जानकारी दी जाएगी। सबसे पहली बात तो मैं आपको बता देती हूँ कि sendha namak होता है, उसमें सबसे ज़्यादा जो उसे पहाड़ी नमक भी बोलते हैं, पत्थर से बना हुआ नमक, जैसा कि sendha namak और काला नमक। काले नमक की बात करते हैं तो उसमें थोड़ी सी अंडे की महक आती है, इसलिए काला नमक तो बिल्कुल में नहीं आता व्रत के अंदर। लेकिन जो sendha namak होता है वो हिमालय से निकला जाता है, इसीलिए वो व्रत में प्रयोग कर सकते हैं। इसलिए कुछ लोग तो व्रत में प्रयोग करते हैं, लेकिन मैं आपको बता देती हूँ कि व्रत में sendha namak का भी प्रयोग नहीं करना चाहिए अगर आप पूर्ण श्रद्धा के साथ जो व्रत करते हैं, क्योंकि इसमें जो पहाड़ों से निकला हुआ नमक है तो नेचुरली बात है कुछ खनिज पदार्थ जरूर पाए जाते हैं जो कि खाने के तौर पे तो सही माने जाते हैं, लेकिन अगर आप व्रत करते हैं, कोई उपवास करते हैं, व्रत में तो हालांकि सब लोग खाते हैं, sendha namak भी खाते हैं व्रत के अंदर, लेकिन जो उपवास करते हैं, जो पूरे दिन भर कुछ नहीं खाते हैं, ओनली सिर्फ vrat ka khana खाते हैं, तो वहाँ पर आप sendha namak का प्रयोग बिल्कुल भी ना करें। अब यह है कि कुछ लोग फिर भी है ना, मुझे तो कमेंट करके पूछते हैं कि दीदी हमारा तो ब्लड प्रेशर कम रहता है, तो क्या हम नमक खा सकते हैं क्या? तो देखिए, जहाँ आपकी स्वास्थ्य की बात आती है तो उसमें आप sendha namak का प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन अगर आप उपवास करते हैं, एकादशी का उपवास करते हैं, तो उसमें प्लीज़ sendha namak का प्रयोग बिल्कुल भी ना करें। व्रत के बहुत सा भोजन होता है जो मीठा भोजन बनाया जा सकता है, आलू का, कुट्टू का, सिंगाड़े का, और इसके अलावा आप चाहें तो काली मिर्ची का प्रयोग उसके अंदर कर सकते हैं, लेकिन नमक का प्रयोग बिल्कुल भी ना करें, कोई से भी नमक का। तो ये जानकारी अगर आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन बटन दबा दीजिए और मोक्षदा एकादशी की आपको हार्दिक शुभकामनाएं। हरे कृष्णा।